नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्थ महाराष्ट्रा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्टर नम्बर टेन, डिविजन आप पॉलनामियल्स, प्रेक्टिस सेट 10.2, क्वेशन नम्बर फोर, टो, क्वेशन नम्बर ट्री तक क्वेशन जो हैं, वो इसके पहले के वीडियो में हो चुके हैं, अब यह जो पॉइंट है, वो है, डिविजन आप पॉलिनामियल्स बाइ, बाइनामियल्स से पॉलिनामियल्स को डिविएड करना है, तो वीडियो शुरू करने से पहले, आप सभी को रिक्वेस्ट है, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, और बिल आइकान प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं, तो अब डिविजन करते वक्त हमें क्या करना है, यहाँ पर जो डिविडन होगा, उसे हमें वेरियबल के, डिसेंडिंग और के मतलब वेरियबल की पावर के, डिसेंडिंग और में हमें यहाँ पर लिखना है, तो power 3, 2, 1 यहाँ पे 0 तो यहाँ पे already descending order दी गई है power की तो हमें 2m cube as it is लिखना है plus em square plus em plus 9 फिर 2m minus 1 से divide करना है अब divide करते वक्त दिखे 2m cube तो यहाँ पे हम 2m cube को divide करेंगे 2m से तो यहाँ पे 2 और 2 cancel होगा यहाँ का 1m cube का 1m cancel 1 cancel होने के बाद 2 रहेंगे तो em square तो divide होगा em square से quotient होगा em square अब em square से दोनों term को हमें multiply करना है तो em square into 2m 2m cube as it is रहेगा यहाँ पे minus 1 into em square minus em square फिर हमें इन दोनों का sign change करना है तो plus का minus होगा minus का plus होगा 2m cube minus em cube 2m cube cancel होगा plus 1 em square plus 1 em square यहाँ पे होगा plus 2m square plus em plus 9 अब 2m square को divide करना है 2m से तो 2 cancel होगा em square का 1m और यहाँ का 1m cancel तो plus em से divide होगा फिर plus em से हमें दोनों को multiply करना है em into 2m 2m square 1 into minus 1 minus 1 minus 1 into em minus em em के नीचे em लिखना है square के नीचे square यहाँ पे भी square के नीचे square cube के नीचे cube em cube के नीचे em cube अब इंदोनों का sign change करना होगा subtraction करना है इसलिए तो plus का minus minus का plus 2m square minus 2m square cancel होगा plus 1 em plus 1 em plus 2 em plus 9 फिर plus 2 em को हम 2 em से divide करना होगा तो 2 em 2 em cancel 1 तो plus 1 quotient होगा plus 1 से हम दोनों को multiply करेंगे तो यहाँ पे 2 em minus 1 ही आएगा 1 into 2 em 2 em 1 into minus 1 minus 1 अब दोनों का sign जो है वो change होगा plus का minus minus का plus plus 2 em minus 2 em cancel plus 9 plus 1 plus 10 तो remainder और यहाँ पे जोगा वो quotient तो remainder होग sorry question होगा m square plus m plus 1 remainder होगा 10 question number 5 है 3 x minus 3 x square minus 12 plus x raise to power 4 plus x cube divided by 2 plus x square अब हमें divide करना है तो पहले dividend लिखना होगा यहाँ पे diviser लिखना होगा लेकिन यह लिखते समय variable का जो सबसे highest power है x raise to power 4 तो वो पहले हमें यहाँ पे लिखना होगा x की power 4, 3, 2, 1 यहाँ पे constant value variable के power के descending order में हमें पहले dividend और diviser दोनों के लिखना है अब यहाँ पे x raise to power 4 होगी अब प्लस x cube यहाँ पे शुरू में प्लस लिखने के जरूरत नहीं है फिर minus 3 x square यह 3 terms होगे फिर plus 3 x अब यहाँ पे plus sign होता है तो यहाँ पे plus 3 x minus 12 अब जो diviser लिखना है उसमें 2 plus x square है तो पहले हमें x square लिखना होगा फिर उसके बाद plus 2, 2 का sign plus होता है अब x raise to power 4 को x square से divide करेंगे तो यहाँ पे x का square ही आएगा 4 minus 2 2 ही रहेगा तो x square से divide होगा तो x square से फिर दोनों को multiply करना है x square into x square x raise to power 4 अब plus 2 into x square plus 2 x square अब यह देखें का यहाँ पे x square into x 2, 2 x square आ गया है यहाँ पे cube है लेकिन यहाँ पे square है तो square के निचे square लिखना है like term के निचे like term अब फिर इन दोनों का sign change होगा plus का minus होगा plus का minus होगा plus x raise to power 4 minus x raise to power 4 cancel होगा अब x cube निचे लिखना है minus 3 x square minus 2 x square minus minus sign से तो addition करना है 3 plus 2, 5 greater number का sign minus minus 5 x square plus 3 x minus 12 अब x cube को dehyde करना है x square से फिर x square और यहाँ पे cube में 2 x cancel 1 x रहेगा तो plus x quotient होगा फिर plus x से दोनों term को multiply करना है तो x into x square x cube x cube के निचे x cube plus x into 2 plus 2 x x यहाँ पे है तो x के निचे 2 x होगा अब sign change होगा minus, plus का minus, plus का minus x cube minus x cube cancel minus 5 x square plus 3 x minus 2 x 3 minus 2, 1 और greater number का sign plus, plus 1 x minus 12 अब minus 5 x square को divide करना है फिर x square से तो x square और x square cancel minus 5 तो यहाँ पे होगा minus 5 minus 5 से फिर दुनों को multiply minus 5 into x square minus 5 x square minus 5 into plus 2 minus 10 constant number के निचे number अब हमें sign change करना है तो minus का plus minus का plus minus 5 x square plus 5 x square cancel तो यहाँ पे होगा plus x minus 12 plus 10 different sign है तो subtraction होगा 12 minus 10 2 और greater number 12 है 12 का sign negative तो x minus 2 होगा अब remainder तो x minus 2 remainder होगा question होगा question होगा x square plus x minus 5 question number 6 देखिए क्या है a raise to power 4 minus a cube plus a square minus a plus 1 divide by a cube minus 2 अब a cube minus 2 से हमें divide करना है तो यहाँ पे power 4 3 2 1 constant value descending order है यहाँ पे a cube constant value यहाँ पे descending order है तो first term को first term से divide करना है a raise to power 4 को a cube से हम divide करेंगे तो यहाँ पे 4 में से 3 a cancel 1 a रहेगा तो a से divide होगा फिर a से इन दोनों को multiply करना है a into a cube a raise to power 4 plus a into minus 2 minus 2 a तो a के निचे ही लिखना है तो यहाँ पे minus 2 a होगा अब फिर इन दोनों का sign change करना है तो plus का minus minus का plus plus a raise to power 4 minus a raise to power 4 cancel minus a cube निचे लिखना है plus a square as it is minus 1 a plus 2 a different sign है तो subtraction 2 minus 1 यहाँ पे 1 1 लिखने के जरूरत नहीं है साथ में a और plus greater number का sign plus आगे का plus 1 निचे लिखना है फिर हमें a cube minus a cube को a cube से divide करना है तो minus a cube divide by a cube a cube a cube cancel यहाँ पे 1 होगा तो minus 1 तो minus 1 से फिर दोनों को multiply करना है तो minus 1 into a cube minus a cube minus 1 into minus 2 plus 2 constant number के निचे constant number लिखना है फिर इन दोनों का sign change होगा तो minus का होगा plus plus का होगा minus minus a cube plus a cube cancel होगा plus a square plus a plus 1 minus 2 तो यहाँ पे होगा minus 1 क्योंकि different sign है तो suppression 2 minus 1 1 2 greater number का sign minus अब a square यहाँ पे है और a cube से divide करना है तो power 2 को power 3 से divide नहीं होगा तो यहाँ पे division sum up a minus 1 कोशन्ट और a square plus a minus 1 remainder कोशन्ट होगा a minus 1 remainder होगा a square plus a minus 1 तो इस chapter का जो last question है वो है देखे 4x raise to power 4 minus 5x cube plus 1 minus 7x minus 7x यहाँ पे है plus 1 last में दिया गया है टेक्स टूग में divide by 4x minus 1 तो 4x minus 1 से हमें divide करना है यहाँ पे power जो है वो descending order में लिखना है तो plus 4x raise to power 4 minus 5x cube minus 7x plus 1 अब 4x raise to power 4 को हमें 4x से divide करना है 4x raise to power 4 divide by 4x तो 4 4 cancel यहाँ पे 1x और x की power 4 में से 1x cancel x cube तो division होगा यहाँ पे question होगा x cube फिर x cube से हमें इन दोनों terms को multiply करना है तो x cube into 4x 4x raise to power 4 x cube into minus 1 minus x cube फिर sign जो है वो change होगा इन दोनों का plus का minus minus का plus 4x raise to power 4 minus 4x raise to power 4 cancel minus 5 plus 1 तो minus 4 subtraction greater number का sign साथ में x cube फिर minus 7x plus 1 अब minus 4x cube को फिर 4x से divide करना है तो minus 4x cube divide by 4x तो minus divide by plus minus होगा 4, 4 cancel x cube यहाँ पे 3 में से 1x cancel 2x रहेंगे x square फिर minus x square से दोनों को multiply करना है तो minus into plus minus x square into 4x 4x cube minus 1 into minus x square minus into minus plus x square into 1 x square अब यहाँ पे x square की term नहीं है तो x square यहाँ पे आप लिख सकते हैं आगे या फिर पहले आप यहाँ पे लिख सकते हैं इसके आगे तो हम यहाँ पे लिखेंगे minus x square into minus 1 plus x square अब फिर इन दोनों का sign change होगा minus plus का minus minus का plus minus x square नहीं लिखना है नेचे minus 4x cube plus 4x cube cancel minus 7x plus 1 अब x square को 4x से डिएड करेंगे x square डिएड बाइ 4x अब यहाँ पे क्या होगा देखिए 1 by 4 1 को 4 से तो डिएड नहीं होगा यहाँ पे 2x हैं उसमें से 1 और यहाँ पा यहाँ का एक x cancel 1 by 4x तो plus 1 by 4x यहाँ पे होगा quotient अब plus 1 by 4x से इन दोनों का multiply करना है तो plus 1 by 4x into 4x होगा x square अब plus 1 by 4x into minus 1 minus 1 by 4x minus 1 by 4x अब फिर इन दोनों का sign चेंज होगा plus का minus minus का plus plus x square minus x square cancel अब देखिए x x यहाँ पे है तो इनकी जो coefficient है उनमें addition या subtraction होगी sign के अनुसार तो हमें यहाँ पे क्या करना है देखिए minus 7 और प्लस 1 by 4 इनमें जो भी addition होगी या subtraction होगी वो हमें यहाँ पे लिखना है तो 7 into 4 minus 28 हाँ यहाँ यहाँ पे एक गलती हो चुकी है देखिए minus x square है तो यहाँ पे हमें minus x कर लिखना होगा और फिर minus x square को हम 4x से डिवाड करते हैं तो यहाँ पे minus x कर डिवाड बाए 4x minus 1 by 4x आएगा तो यहाँ पे जो quotient होगा वो होगा minus 1 by 4x minus 1 by 4x फिर minus 1 by 4x से हम 4x को multiply करते हैं तो minus x कर आएगा फिर हमें sine change करना है और minus into minus यहाँ पे होगा plus plus 1 by 4x और sine change करने के बाद यहाँ का जो minus होगा वो plus होगा और जो plus होगा वो minus होगा अब minus x फिर plus x फिर cancel minus 7 minus 1 by 4 minus 7 यहाँ पे होगा minus 7 minus 1 by 4 minus 7 का denominator 1 है कुछ भी नहीं है मतलब फिर cross multiply करते हैं minus 7 into 4 minus 28 minus 1 into 1 1 divided by 1 into 4 4 तो minus 28 minus 1 यह होगा minus 29 by 4 तो minus 29 by 4 जो होगा वो होगा यहाँ पे जो subtraction होगा वो इनका addition subtraction तो minus 29 by 4 साथ में लिखना है x plus 1 अब minus 29 by 4 x को फिर 4 x से divide करना है जो यहाँ पे divisor है उससे तो देखे minus 29 by 4 x को 4 x से अगर हम divide करते हैं तो 4 x by 1 से divide करना होगा तो यह अगर हम numerator में लेंगे तो 1 by 4 x यहाँ पे आएगा तो x numerator में है x x cancel minus 29 into 1 minus 29 और divide by 4 into 4 16 minus 29 by 16 से divide होगा तो जो यहाँ पे question होगा minus 29 by 16 फिर minus 29 by 16 से इन दोनों terms को multiply करना है तो minus 29 by 16 को अगर 4 x से हम multiply करते हैं तो यहाँ पे जो first term होती है वो ही answer आता है multiply करने की जरुरत नहीं है first term को अब second term को multiply करना है minus 29 by 16 into minus 1 तो minus into minus plus 1 into 29 by 16 तो यहाँ पे होगा 29 by 16 प्लस अब फिर sign change यहाँ का minus होगा प्लस यह दोनों cancel हो जाएंगे और यहाँ पे जो होगा remainder देखेंगे confusion ना हो यह अलग पार्ट है और division में यह अलग पार्ट है तो यह हमारा division है तो प्लस 1 प्लस 29 by 16 तो प्लस 1 प्लस 29 by 16 के हमें addition करनी है तो cross multiply करें 16 बंजा 16 प्लस 29 into 129 divided by 16 तो 29 प्लस 16 हम अगर इनके addition करते हैं फिर से यहाँ एक गलती हो चुके है देखें प्लस का sign हमें minus करना है चेंज करना है तो minus 29 by 16 होगा तो यहाँ पे होगा minus 29 by 16 minus 29 by 16 तो 16 बंजा 16 minus 1 into 29 divided by 16 into 1 16 अब 16 minus 29 यह होगा minus 13 divided by 16 तो minus 13 by 16 यहाँ पे होगा remainder तो minus 13 by 16 remainder होगा और जो कोशन्ट होगा वो x cube minus x square minus 1 by 4x minus 29 by 16 होगा तो यहाँ पे होगा कोशन्ट यह होगा remainder तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तो division of polynomial यह चाप्टर है वो यहाँ पे समाप्त हो चुका है अब जो next हमें चाप्टर लेना है वो है linear equations in one variable equations in one variable यह जो जाप्टर है वो हम next video में cover करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप